हलो सुपर लेर्नर्स हमने शुरू किया था वोक एन एनरजी जिसका आज हम देखने वाले हैं लेक्चर नुबर टू इस लेक्चर नुबर टू में हम वो सारी चीज़े देखेंगे जो भी मेंशेंड आपके टेक्स्बूक के पेज नूबर 22-24 इस फ्रम क्लास 9 और मैं नमें शिवूम जा एंड एड़ुकेटर बाइच्वाइश एक बात ना अब लोग जो शेर करना चाहता हूं कि हमारा एक टेलीग्राम का चैनल है जहाँ पे हम सारे नोट्स लाइफ क्लास के शेडियूल और बहुत सारे प्राक्टिस कोश्चन्स देते हैं तो इसका डिसक्प्शन में लिंक रहेगा इसको जरूर जोइन कर लेना moving further guys हमने इस चाप्टर को तीन पार्ट में पढ़ना है जिसमें से lecture number 1 जिसमें हमने सारी 18 से 21 नमबर पे आने वाली page number 18 to 21 पे आने वाली सारी चीजे अल्रेडी देख लिया है उसका लिंक आपको description में या उपर eye button में मिल जाएगा lecture number 2 में हम देखने वाले हैं आज page number 22 to 24 पे आने वाली सारी चीजे वो क्या है मैं आपके साथ अभी share करता हूँ and lecture number 3 जो finally आएगा उसका हम 25 to 28 पे आने वाली सारी चीजे देखेंगे including all the numericals guys numericals वैसे हम हर एक topic को खतम करने के बाद immediately भी ले रहे हैं तो आप देख सकते हो इस chapter में हम पढ़ने वाले हैं इस lecture के अंदर energy के बारे में types of energy के बारे में जो की होता है kinetic energy and एक और होता है आपका potential energy तो हम इन topics के बारे में इस particular lecture में पढ़ने वाले हैं तो दिल थाम के बैठिये क्योंकि आब हम मचाने वाले हैं गाइस energy यह word सुनने के बाद आपको क्या समझ में आता है चलो एक काम करते एक bodybuilder लेते हैं अब यह bodybuilder बहुत ज़्यादा version उठा रहा है बहुत version उठा रहा है मतलब इसके पास बहुत ज़्यादा energy होगा strong person has more energy अगर इसके पास ज़्यादा energy है तो क्या मैं यह कह सकता हूँ यह ज़्यादा काम कर सकता है तुम्हारा क्या बोलना किसी के पास ज़्यादा energy होगी तो उसकी capacity to do work भी जाता है अच्छा एक और example लेते हैं जिसमें एक lazy आदमी है बिल्कुल मेरी तरह जो बहुत लेट लेट वीडियो अफलोड करता है तो इस इनसान के पास कम energy है lazy person has less energy तो क्या मैं यह कह सकता हूँ कि इस इनसान के पास capacity to do work भी less होगा मुझे चैट में yes या no बताना तो बच्चो energy को हम define कैसे करेंगे strong आदमी के पास ज्यादा capacity है काम करने की lazy आदमी के पास कम capacity है काम करने की तो क्या energy capacity to do work हो सकता है बिल्कुल सही पकड़ा तुमने the capacity of a body to perform work द्यान से सुनना the capacity of a body एक body की capacity किसी भी काम को करने की वाइद बे work क्या होता है लेक्चर वन में देखा है फिर से बताना चाहता हूँ description में link है उपर आई button पे अगर नहीं देखा तो please देख लिजेगा as it's called as its energy मतलब एक body कितना काम कर सकता है उसकी कितनी capacity है काम करने की उसी चीज को मैं energy कहता हूँ इस definition को याद कर लेना the capacity to do work is called as energy guys अभी को और बात energy बहुत सारे प्रकार के हो सकते है तो हमें अब देखना है types of energy कौन से type होता है energy के अगर मैंने कोईले में आग लगा दिया ध्यान से देखेगा अगर मैंने कोईले में या लकडी में किसी चीज में आग लगा दिया तो उससे जो energy मिलता है उसे हम कहते है heat energy तो heat can be a type of energy आप लोगों इसे windmill तो देखे ही होंगे इस windmill में क्या होता है जब हवा आती है जब wind आता है तो ये windmill गूमता है और कुछ तो होता है electric energy produce होता है या फिर कुछ भी होता है तो शायद wind भी एक प्रकार का energy है तो wind energy इसके अलाबा अभी जो मैं आपको बोल रहा हूँ ये mic में आवाज जा रहा और आप तक पहुँच रहा है तो it is also type of energy that is called as sound energy guys इतना ही नहीं जो बिजली हमारे घर पे आती है या फिर जो बिजली कड़कती है जिससे ये light जल रहा है जो आपको मेरे चस्मे में दिख रहा होगा सायद या फिर जिसके करन ये room रॉसन हो चुका है आपके घर में जो भी चीज़े दिख रही है light के करन that is also a type of energy तो light is also a type of energy या फिर आप कह सकते हो electrical energy इतना ही नहीं जो धूप से light आता है उसे हम कहते हैं solar energy या फिर light energy तो धूप से भी energy आता है और guys आप लोग को पता है कि हमारे घर पे जो बिजली आती है वो nuclear power plant में भी produce हो सकता है तो nuclear energy is also a type of energy इतना ही नहीं बहुत सारे energy के types हो सकते हैं जी हाँ energy के बहुत सारे type हो सकते हैं अभी हमने कुछ example देखा उधारन के लिए heat energy फिर हमने देखा wind energy फिर हमने देखा sound energy फिर हमने देखा electrical energy light energy और हमने एक आवा देखा था nuclear energy ये कुछ example है और भी energy हो सकते है जैसे की बताओ सोचो muscular energy हो सकता है सारे टाइप सो सकते हैं moving further बच्चो एक सवाल है जिसका जवाब अब comment में बताना dash is the capacity to do work वाव this is a good question energy force power momentum क्या है वो चीज जिससे हम काम कर सकते हैं comments में जरूर बता है मुझे पता चलेगा कितने बच्चे सिरियस है पढ़ाई को ले करके चलिए अब आगे बढ़ते हैं moving further बच्चो अब देखें आप हमें पढ़ना है mechanical energy के बारे में जैसा कि आपको पता है आपके chapter में इस work and energy वाले में आपको mechanical energy के बारे पढ़ना है ना वोट इस mechanical energy भाहिया बहुत अच्छा से समझाता हूं पहले इसके types के बारे में हम पढ़ने वाले है potential energy and kinetic energy अब आप सोच रहों के भाहिया आपने तो अभी इतने सारे energy का type बता है लेकिन इस simple वाले क्यों नहीं बता है potential and kinetic क्यूंकि इसको हम और detail में पढ़ने वाले हैं इस chapter में अब समझते है kinetic energy को पहले तो kinetic energy मतलब क्या होता है कुछ example लेंगे और उससे समझेंगे सबसे पहले kinetic word का मतलब होता है motion भाया जो लेक्चर नमबर वन में चैप्टर नमबर वन में पढ़ा था जी हां motion movement तो kinetic का मतलब क्या होता है motion तो motion के कारण जो energy होगा उसको हम कहेंगे kinetic energy असान लग रहा है सुनने में चले कुछ उधारन लेते हैं बचोई एक hammer है जो की रुका हुआ है the hammer is at wrist अब एक सवाल है मेरा कि is work done by a hammer at wrist अगर एक hammer wrist पे है खेर kinetic का मतलब था motion वाली energy तो क्या ये कोई work done कर रहा है ऐसे भी कोई वी चीज रेस्ट पे होती है तो work done नहीं करती है तो इसका answer है no yes the answer is no अच्छा एक बात बताओ अब यही एक hammer एक लकडी में फ्लैंक के अंद रहा है उसका displacement हो रहा है मतलब yes यह work कर सकता है तो मैं क्या कहता हूं कि moving hammer has the capacity to do work moving hammer के पास एक capacity है जो उस hammer के पास नहीं थी जो rest पे था तो moving hammer has a capacity to do work और इसी capacity to do work को मैं क्या कहूंगा moving hammer has energy and that energy is called as kinetic energy तो moving hammer has a capacity to do work और क्योंकि वो move कर रहा है motion में है और तब work done कर रहा है तो कौन से energy युच कर रहा है kinetic energy तो बच्चों इससे मुझा समझ में आता है जब भी कोई भी चीज motion में होती है like मेरा हाथ अभी motion में है तो उसके पास क्या है kinetic energy है let's move further एक और example लेते है लेकिन उससे पह movement के कारण जैसे यहां पर है that is called as kinetic energy एकदम आसान है एकदम simple है let's move further बच्चों मेरे पास एक कार है ठीक है और यह कार नहीं यह तो हाहा कार है और यह कार मूव कर रहा है तो मुझे बताना इसके पास कौन से energy है जी हां आपने एकदम सही पकड़ा that is kinetic energy इसके पास कौन से दूसरों तक भी share करना क्योंकि ऐसे कमाल के content लोगों तक जाने चाहिए और हमारे 9th के बच्चों को भी तो पढ़ना है लोग 10th के बारे में सोचने 12th के बारे में सोचने 9th का क्या basic layer ने रहेगा तो 10th 12th क्या समझा आएगा तो सभी तक share जरूर करना बच्चों अगला है kinetic energy now what is kinetic energy तो मैं पता है kinetic energy क्या है हमें define कर ले तो यह घोडा दोर रहा है इसके पास कौन सी energy होगी जी हाँ बिल्कुल सही कहा आपने running horse also possesses kinetic energy इतना example काफी होगा मेरे हिसाब से आप सबसे important part जो हमें समझना है that is expression for kinetic energy सबसे important part expression for kinetic energy जो आपको समझना पड़ेगा तभी आपके एक्जाम में आप अच्छे number score कर पाऊगे और इससे ही हमें kinetic energy का formula भी drive करना है दिखो मैं तुम्हें start करने से पहले तीन चीज़े बताना चाहता हूं एक तुम्हें flow याद रखना है सबसे पहले work done का formula फिर दूसरा एक formula जो उसमें substitute करना है और कुछ values समझते हैं बच्व मा एक block के ओपर एक छोटा सा block है जिसका mass m है और यह position a पे रखा है a point पे रखा है an object of mass m clear at a ठीक है initially यह रुका हुआ है initially यह रुका हुआ है तो initial velocity 0 हो जाएगा it is at rest तो initial velocity क्या हो गया 0 हो गया point number 1 अगर यह रुका हुआ है तो इसके पास initial velocity क्या होगा 0 होगा u is equal to 0 तो जब जब हमें हमारे expression में u की value डालनी होगी तो हम बिंदास 0 डाल देंगे क्या है अच्छा बच्चो अब मैं क्या करता हूँ इस पे force f apply करता हूँ इसको point b तक लेके जाने के लिए तो मालो कि मैंने force f इस पे apply किया इस तरफ से इसको लेके कहा तक जाना है point b तक लेके जाना है a से b तक गया force apply करने पे मतलब इसका क्या हुआ है बच्चो displacement हुआ है right let the displacement be s यहां से यहां तक जाने के लिए जो displacement जितना भी दूर वो गया है उसको मैं s ले लेता हूँ और उसके जाने में time कितना लगा है t और finally जब यहां से यहां तक गया तो इसकी जो final velocity थी वो v है कु कोई भी चीच पर हम force apply करते हैं और उसका displacement होता है तो work done हो जाता है तो मैं work done का formula लिख लेता हूँ work done is equal to force into displacement जिसको हमने lecture number one में पढ़ा था दिखो बच्चो इसको मैं बोलूगा equation number one इक्तम आराम से बता रहा हूँ समझते चले जाना यहां पर एक force है और displacement है तो मुझे द Newton's second law of motion के सबसे force मा होती है force is equal to mass into acceleration तो ठीक है यहां तक हो गया इसको मैं equation number two कह दूँआ simple आचे यहां पर एक s भी है तो मुझे s के लिए भी कुछ निकालना है क्या मेरे पास laws of motion वाले equation है Newton ने जो दिया था हाँ using Newton's second equation of motion क्या था s is equal to ut plus half 80 square चैप्टर नुबर वन में मैंने कैसे याद करना सिखा था शुभाम कि मैं हूँ मेरी मम्मी आके कहते है उठ आधा आटा स्क्वेर याद आ गया very good चले तो s is equal to ut plus half 80 square यह हमारा equation है तो हमने यह भी निकाल लिया यह भी निकाल लिया इसको equation number three कह देते हैं बच्चो एक कमाल की बात देखो यहाँ पर यू आ रहा है मैंने आपको starting में क्या कहाता है जहाँ भी यू आए चुप चाप से 0 डाल दो ठीक है तो u के जगे अगर मैं 0 डालता हो तो 0 into t 0 हो जाएगा तो बच्चा क्या half 80 square साथ में यहाँ पर 0 था इसके लिए त second equation of motion और Newton का second law of motion जो की force का formula है असान है u की value भी डाली है अब मैं क्या कहा रहा हूँ यह तीन equation मेरे पास है डालिया हमने तीन equation निकाल ली है मैं क्या करूंगा यहाँ पर f और s दिख रहा है मेरे पास f और s की value है तो मैं उठा करके स्वाहा कर दूंगा मतलब substituting equation 2 and 3 जो की यह है force और s की value in equation 1 तो force के जगे पे यहाँ पे f के जगे पे मैं ma डालूंगा और s के जगे हाफ 80 square डाल दूंगा दिखाता हूं मैं तुम्हें w is equal to f के जगे मैंने ma डाल दिया और s की जगे half 80 square डाल दिया असान है बचो अब यहाँ पे ध्यान से देखना एक कमाल की बात ह M एक बार है मैं half को क्या करूंगा मैं आगे की तरफ खसका दूंगा और A दो बार दिख जगे हैں मतलब क्या हो जागा A का square और T का square गाम already है तो क्या मैं इसको एसे ले रिख सकता हूं half को मैंने इस तरफ ले लिया, m को इस तरफ ले लिया, arrange किया half m, a दो बार था, तो a का square, t दो बार था, तो t का square, मतलब 80 का whole square, एक बार अच्छे से समझाता हूँ, यहाँ पर दियान से दिखीगा, मैं कह रहा हूँ, कि यहाँ पर मैं ऐसे कर रहा हूँ, मैं half को आगे ले रह हूँ, m को उसके बाद रखा, a का square था, और t का square था, right, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, half, m, a और t साथ में, और क्यूंकि दोनों का square है, बिलकुल लिख सकता हूँ, तो वही तो मैंने यहाँ पर लिखा है, is it clear, असान है, अरे भाया, बिलकुल असान है, चले, laser pointer ले लेते हैं, तो इसको मैं equation number 4 कह देता हूँ, तो बच्चो, मेरे पास equation number 4 क्या है, w is equal to half, m, 80 square, जाओ, 80 square, अब मैं क्या करूँगा, using Newton first equation of motion, Newton का first equation of motion मैं use करूँगा, क्या था, v, u add, date, yes, v, u add, v is equal to u plus 80, बच्चो, जहाँ भी initial velocity दिखें, वहाँ पे, u के जगे पे 0 डा 80, मिलेगा क्या हमे, v is equal to 80, very good, अब अगर मैं इसका square करता हूँ, तो यहाँ पे भी square हो जाएगा, पुरा square ले लिया, और यहाँ पे इसका square किया, यहाँ पे 80 का square कर दिया, क्या मुझे 80 square दिख रहा है, जो कि यहाँ पे भी है, तो क्या मैं 80 square की जगे पे, यह v square डाल सकता हो, बिल्कुल डाल सकता हो, इसको equation number 5 बोलो, और लिखो कि 4 और 5 equation है आपके पास, तो क्या करो, using equation 5 in 4, मतलब substituting, ठीक है, मैंने क्या किया, 5th equation को, 4th मैं substitute किया, तो 4th में मुझे 80 square दिख रहा है, और यहाँ पे मुझे 80 square is equal to v square दिख रहा है, तो मैं 80 square के जगे क्या डाल तो half m as it is, और 80 square के जगे मैंने क्या डाल दिया, v square डाल दिया, तो w is equal to half m v square मिल गया मुझे, that is called as kinetic energy gained by an object and amount of work done on the object, मतलब मैं समझाता हूं, जब मैंने उस block को यसे push किया था, right, तो जो मैंने work done किया था, वही मैंने in form of kinetic energy दिया था, तो यही equation होता है हमारा kinetic energy का, तो kinetic energy is equal to work done is equal to हमारा ये वाला formula जो हमें मिला है, समझ मैं, तो जब मैंने उस block को ऐसे धक्का दिया था, तो actually मैंने force apply किया था, और उसको move किया था, movement के कारण जो energy होता है, वही तो kinetic energy होता है, तो ये रहा मेरा derivation expression से आने वाला answer, kinetic energy का formula के बच्चो, half m v square, असान है, चलो, तल दो, खतम हो गया, असान था ये, let's move further, कुछ sums है, जिसको हमें करना बहुत जरूरी है, solid example है ये, ठीक है, मैंने कहा था न, हर topic के बाद हमें immediately sum करेंगे, a stone is having a mass of 250 gram, एक stone है, जिसका version कितना है, 250 gram है, ठीक है, चलो, record हो रहा है, is falling from a height, मतलब ही देखो, ये एक stone है, जिसका version 250 gram है, ठीक है, और ये इस height से गिर रहा है, mass कितना है, 250 gram, हमें calculate करना है, kinetic energy, अगर इसकी velocity 2 meter per second square है, नीचे गिरने की, 2 meter per second, अगर इसकी velocity 2 meter per second है, तो ये नीचे गिर रहा, दुरूम, velocity 2 meter per second, mass 250 gram, height, पता नहीं कुछ भी height है, ठीक है, हमें धूनना height के से जरुद भी नहीं है, तो 250, एक किलो मतलब 1000 gram, तो divide by 1000 करो, जब भी आपको gram तो kilogram convert करना होगा, तो divide कर देना 1000 से, ठीक है, क्या होगा, ये 0 cancel, ये 0 cancel, 25 upon 100 is equal to 1 by 4, जिसका मतलब वो था 0.25 kg, असान है, velocity कितना दिया था, 2 meter per second, बचो, find क्या करना है, find करना है, kinetic energy is equal to half mv square, ये वाला formula है, solution लिखता है, formula डालो, kinetic energy is equal to half mv square, m के जगे पर क्या आएगा तुमारा, 0.25 kg multiply by v square के जगे क्या आजाएगा, v का value का है 2, तो 2 का square, क्या हो जाएगा है बताओ, half as it is, ठीक है, multiply by 0.5, ये 2 का square 4 होता है, ठीक है, 2 का square क्या होता है, 4, 4 multiply by 0.5, is equal to 1, तो यहाँ पर 1 आ गया, त kinetic energy क्या आ गया, 1 का, half multiply by, sorry, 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 यहाँ पर देखे, give me a second, अब यहाँ पर देखो, फिर से आते हैं, ठीक है, solution लिखते है, solution क्या है बच्चो, kinetic energy is equal to half, ठीक है, formula में, m के जगे पर क्या डालना है, mass डालना है, कितना है, 0.25, डाल दिया, multiply by, यहाँ पर क्या है, v square, तो v की value क 2 का square कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, राइट, यहाँ पर मैं एक चीज़ लिख सकता हूँ, मेरे understanding के लिए, कि half multiply by, 0.25 multiply by 4, राइट, अभी यह calculate करने का क्या आएगा, पता है तुम्हें, यह अगर मैं calculate करूँगा, तो देखो, आगे क्या होगा, यहाँ पर kinetic energy is equal to half as it is, और इसका answer आएगा तुम्हारा 1, 1 multiply by half is equal to half itself, half का मतलब क्या होता है, 0.5, राइट, तो 0.5 Joule है तुम्हारा kinetic energy, असान है, एक और example देख लेते हैं, जो कि exercise में लिखाता, तब velocity work car increases from 54 km per hour, हमें second में चाहिए होगा, ठीक है, याद रखना, ऐसा unit, तो 54 km per hour to 72 km per hour, एक car है, ज पहले 52 km था, आगे-ागे जाते-जाते उसका speed बढ़ गया, how much is the work done if the mass of the car is 1500 kg, mass भी बताया है 1500 kg, गीवन क्या है बच्चो, mass 1500 kg, बच्चो, initial velocity हमें दिया हुआ है 54 km per hour, जब भी km per hour हो, तो उसे हमें meter per second में convert करना पड़ेगा, तो देखो 54, एक km में 1000 m होता है, एक घंटे के अंदर 60 into 60 seconds होता है, which is equal to 3600, तो हमें इसको इससे multiply करना पड़ेगा, इस चीज को calculate करने का आता है 5 by 18, तो जब भी आपको km per hour से meter per second में convert करना है, तो आपको given value को multiply करना है 5 by 18 से, the answer is 15 meter per second, final velocity हमें दिया हुआ है 72 km per hour, अब अगर 72 km per hour को अगर मुझे meter per second में convert करना कैसे करूँगा, 72 multiply by 5 divided by 18, जी हाँ तो मैंने वो किया, एंड मुझे answer मिलता है 20 meter per second, यहाँ तक सभी चीज़े clear है, अब find क्या करना हमें, work done to increase the velocity, initial से final तक बढ़ने के लिए कितना work done करना पड़ेगा, मतलब की kinetic energy में कितना बदला पाया है, तो मैं क्या कहूंगा, work done to increase the velocity, is equal to change in kinetic energy, right, तो change in kinetic energy कैसे निकालता हूँ मैं, kinetic energy is equal to half, mass तो वही यह अभी भी गाड़ी का, 1500 kg, लेकिन velocity final से initial, change हो रहा है, तो change in velocity कैसे निकालता है, final velocity minus initial velocity, यहाँ पर u square v square क्यों लिया है, क्योंकि formula में ही है, half m v square, velocity का square होगा, चलिए values डालते हैं फिर, solution लिखते हैं, change in kinetic energy is equal to half, mass का value 1500, final velocity 20, उसका square, initial velocity 15, उसका square, तो answer क्या आएगा, यहाँ पर देखे, half into 1500, 750, 20 का square 400, 15 का square 225, गाइस, आप अगर मैं 750 multiply by, अगर 400 minus 225 करूंगा, तो 175 आएगा, and change in kinetic energy का आया, 131, 250 joule, जो की बहुत ही आसान था, और यही आपका जबाब है, आई गूर्प के यहां तक आपको सभी चीज़े clear हो गई होगी, about kinetic energy, अब एक सवाल, when an object is in motion, it is having dash energy, kinetic, mechanical, chemical, potential, कौन से energy हो उसके पास, comment करके जरूर बताइएगा, flowing water has dash energy, बहते हुए पानी में, motion में है, तो कौन से energy होगी, जरूर बताइएगा, comments में, बच्चों मैं आपके आज share करना चाहता हूँ, कि मैं an academy पे भी पढ़ाता हूँ, और यहाँ पे मेरा हूने वाला है, free class, on introduction to periodic classification of elements, on 10 July, at 5 PM, इस class में हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से periodic classification of elements सीखने के लिए, जो जो data आना चाहिए, वो सब सीखने वाले हैं, और हम काफी सारे quizzes करने वाले हैं, जिससे हमारा एक practice हो जाएए, Now the session is on 10 July 2021, at 5 PM, and हाँ, आपको free में आने के लिए, इस class में, बस description में दियेगा link पे click करना है, और code योज करना है, SJSuper, नीचे आपको blink होता हुआ, code दिखरा होगा, so the link is in the description, फटक से आ जाएए, इस class में, on periodic classification of elements, मैं एक चीज़ा और share करना चाहता हूँ, description में एक और link है, and उसके लिए भी आपको यही code योज करना है, SJSuper, and आपको देखने को मिलेगा 10% का मजबूट discount, so all the best, फटक से आजाओ, उस special class में मिलते हैं, live सीखते हैं, let's move further, बचो, अब हम बात करने वाले हैं about potential energy, now you must be wondering कि भया, potential energy क्या होता है, तो potential energy के बारे में समझते हैं, देख जो कि एक object में stored होता है, due to its specific state, मतलब वो किस state में रखा हुआ, जैसे माईक एक specific state में है, तो इसके पास जो energy होगा, वो potential energy होगा, और position, जैस पोजिशन में है, right, जैसे कि मालो example ले ले लेता है, कि आपके हैं सामने एक तीर और धनुष दिख रहा है, right, you are saying a bow and arrow, अब अग को fire करना है, तो इस particular bow के thread को मुझे particular position या फिर particular state में लाना पड़ेगा, तभी ये fire होगा, else ये fire नहीं होगा, तो देखो ये target है मेरा, जिसको मुझे hit करना है, अब मैं क्या करूँगा, when the string of the bow is stretched, then it is in a specific state, अब मैंने इसके string को stretch किया, अब ये particular state में है, और जैसे ही मैं इ जाएगा, are you getting it, तो वो जो आपने खीच के जो एक state में लाया है, और उस state में जो energy आ गया है, उस चीज के अंदर, that is potential energy, तो potential energy is then used by the bow to throw off the arrow, तो ये bow क्या करेगा, उस potential energy को use करेगा, इस arrow को throw करने के, is it simple, moving further बच्चो, जब मैं सीधी पे चड़ रहा होता हूँ, तो मैं अ energy आ चुका है, right, क्योंकि मैं state पे खड़ा हूँ, अगर अब मैं यहाँ से गिरता हूँ, that is due to my potential energy, यहाँ पे जब मैं उपर खड़ा था, तो मेरे पाँ जो energy था, उस position पे रहने के लिए, that was a potential energy, the potential energy stored in the man is used to fall down, is it clear, moving further बच्चो, potential energy को हम डिफाइन ऐसे कर सकते है, the energy stored in an object because of its specific state or position is called as potential energy, जो energy stored होता है एक object में, उसके specific state या फिर उसके position के काराण, उसी को हम कहते है, potential energy, is it clear, चलो, expression for potential energy भी निकालता है, तो मालो एक बच्चा है, जो कि नीचे है, और दूसरा उसका भाई है, जो कि उपर खड़ा है, वो शक्ति माना के बचाएगा, इस बच्चे है, बॉल को मारा, और बॉल गया, उसके भाई के बस, बॉल का मास M था, ये building height H की है, और यहाँ पर gravitation भी होगा, जो इस बॉल को नीचे खीच रहा होगा, small g, चली, expression निकालता है, बच्चो, work done, जो इस बॉल को उपर भेजने के लिए, जो work done था, वो क्या था, force into displacement, force multiply by displacement, हमने ball पर force लगाया, और displacement हो गया, उपर तक गया, force का formula क्या है बच्चो, ये तो work done है, ठीक है, ये force है, जिसका formula होता है MA, और ball का displacement उपर height H तक गया है, right, height H तक गया है, तो displacement हो जाएगा height, डालो values, force का जगा है, डालो, यहाँ पर work done वही है न, जो potential energy, आप समझ रहे हो न, उस state में रहने के लिए, तो work done को ही हम potential energy बोलेंगे, is equal to force का value डाला MA, और displacement H height था, तो यहाँ पर A जो है, ये कहा है, acceleration है, लेकिन हमारे case में A क्यों आ रहा है, acceleration due to gravity आ रहा है, तो A हो जाएगा G, gravity नीचे खीच लेगे, right, तो acceleration due to gravity हो जाएगा, तो ये हो जाएगा small g, तो द Mg into H, तो expression का है निकला potential energy का Mg H, बहुत simple है, work done का value निको, work done ही potential energy है, force के जगे उसका formula डालो, displacement के जगे H, डालो height, and A को G से substitute करो, cancel बिल जाएगा, कता ही simple, okay, let's move further, एक sum करते हैं, 500 kg water is stored in a overhead tank, ये एक tank है, इसके अदर 500 kg water, कितना है, 500 kg, of 10 meter high building, इस building का height है, वो कितना है, 10 meter है, इस building का height कितना है, 10 meter है, calculate the amount of potential energy in the water, इस water, उस position में रहे निकले, उसके पास कितना potential energy है, ये हमें calculate करना है, तो देखो, given क्या है, mass of water 500 kg, height कितनी दी है, 10 meter, and acceleration due to gravity की value होती है, 9.8 meter per second square, जो कि आपको given रहेगा sum में, और नहीं दिया रह रहता है, find क्या करना है, potential energy, formula क्या है, MGH, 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 डालो values, solution में डालो, potential energy, M के जगे पे है, 500 G के जगे पे आएगा, 9.8 height के जगे पे है, 10, 9.8 into 10 कितना हो जाता है, बच्चो, 98, कितना हो जाता है, 98, लिख दिया उपर, अब देखो, 500 multiply by 98 is equal to 49,000 J, अगर इसको मैं divide करता हू 1000 से, तो मुझे जो answer मिलेगा, हो मिलेगा, 49 kilo J, kilo में convert किया है, तो basically दोनों में से कोई भी answer लिख सकते हो तुम, अगर kilo J में पूछा, तो divide कर देना 1000 से, और अगर J में पूछा, तो 49,000 J, okay, by the way, J is the right answer, यहाँ पे मतलब यह हम लिखते है, SI unit में हम J में लिखते है, kilo J में भ height से गिर रहा है, उसका energy 40% से reduce होता है, how long it will rebound, बहुत simple sum है, यह आपको मैं self practice के लिए दे रहा हूँ, देखो, solution डाल दिया है मैंने, और मैं आपको explain भी कर देता हूँ, क्या है, initial velocity कितना था, initial height कितना था, 10 meter, right, 10 meter के building से गिर रहा है, if the energy of a ball falling from a height of 10 meter, 10 meter, तो initial height 10 meter था, वहा ही करना है, मालो एक 10 meter का height है, और यहाँ से एक ball गिरने वाला है, तो इसके पास initially, जब यहाँ पे hold it था, तो इसके पास जो potential energy रहा होगा, वो 100% रहा होगा, right, 100 रहा होगा, तो जब यह गिरने लगा, गिरने लगा, गिरने लगा, तो क्या कह रहा है, 40% reduce हो गया, तो 40% reduce हो मतलब यहाँ तक क्या height क्या है, h2 क्या है, simple mg h value में डाल करके आप निकाल सकते हो, ठीक है, simple energy है सम, यह मैं जान भूज के आपको छोड रहा हूँ, देखलो, solution तो आपको दिखरा, potential energy is equal to mg h1, potential energy 2 is equal to mg h2, क्योंकि दो अलग-अलग height होंगे, जब ball नीचे तक गिरा था 40% तक divide करना है तुमको equation 2 को 1 से, यह तुम्हारे लिए है, ठीक है, बहुत simple है, इसको अगर तुम चाहते हो, तो मैं इसको अगले वाले वीडियो में solve करूँगा, अगर तुम comment करके बताओगे तुम, यहाँ पे मुझे एक बताओ, potential energy is given by mg t, mg h, kg h, mg, जो भी इसका answer है, comment करके ब be none, now this is an interesting question, so I hope कि तुम सारी चीज़े clear हो गई होंगी about lecture number 2, बाकी जो भी चीज़े रहे गई है, हाला कि कुछ रही नहीं है, एक यह सम मैंने छोड़ दे आप लोग के लिए, और वो भी मैंने solution पूरण दिखाया जरूर है, तो self practice कर ले न, अगर और कोई भी सम मिलता है त and just hit the like button की बाकी जो लोग आते हैं, उनको पता चले कि आर वीडियो में कितना जान डाला गया है, comments में सारे questions cancel बताना and thank you so much, happy learning अगर देए्और क सारे कर थन दॉण